Welcome to my channel Spidy Vlogs. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं narse monji के मुंबई कैंपस के interview experience के बारे में, जो कि वहाँ के कोर एमबीए प्रोग्राम के लिए है। और जो interview experience हमारे साथ शेयर करने वाली है वो है Aashvi, जिनके बारे में हम अभी इनके प्रोफाइल के बारे में भी बात करेंगे। इसके बाद इनका डी डे के दिन जो भी प्रोसेस रहा स्टेप बाय स्टेप, वो सारा प्रोसेस ये हमारे साथ आज शेयर करेंगे। तो Aashvi, आप सबसे पहले अपनी प्रोफाइल के बारे में बताइए हमको, आपकी प्रोफाइल क्या है, आपका बैकग्राउंड क्या है, एंड आप फॉलोड बाय द कि आपके पास वर्क एक्स है या फिर आप फ्रेशर हैं।
Yes, hi everyone. So uh, मैं एक non engineer female, general female हूँ। Uh, मेरा profile is 989. I have done my bachelors in mass media from S V K M Usha Praveen Gandhi college and मेरा स्पेशलाइजेशन एडवर्टाइजिंग था। Uh, मैंने 2021 में मेरा ग्रेजुएशन कर लिया एंड उसके बाद से एग्जैक्टली 24 मंथ्स का वर्क experience रहा है in Dentsu Creative, which is an advertising agency. There I am a senior copywriter currently and uh, हाँ, majorly that is my profile. Yeah.
सो, uh, जब आप जॉब आपकी अभी भी चल रही है या आपने अभी जॉब से ऑफ ले रखा है इसकी प्रिपरेशन के लिए एनमेट?
Uh, मैंने अपना रेजिग्नेशन, मेरा थ्री मंथ्स का नोटिस पीरियड है तो दिसंबर में रेजिग्नेशन डाल दिया था ताकि मार्च तक मैं फ्री हो जाऊँ। सो एक महीना बचा है मेरा।
ओके, सो बेसिकली अभी आपका बिल्कुल भी गैप नहीं है, आप एंड टू एंड एकदम।
Uh, मेरे ग्रेजुएशन के बाद छोटा सा गैप था अराउंड सेवन मंथ्स का, क्योंकि तभी भी मैं कैट वगैरह का प्रेपरेशन कर रही थी, बट uh, इतना उसमें फर्क नहीं पड़ा बिकॉज वो कोविड ईयर था, तो इसलिए ज्यादा कुछ उस पर क्रॉस क्वेश्चनिंग नहीं हुई।
ठीक है। तो ये जो आपने इस narse monji के interview के लिए आपने एनमेट दिया होगा, तो एनमेट का कितना स्कोर रहा था?
अ, हाँ, 247 एंड क्वांट में मेरा खाली थोड़ा बॉर्डर लाइन था, 672 था क्वांट में, बाकी सब में हाई था, higher than the cut off.
Okay, तो जैसे अभी तो एनमेट का रिजल्ट आ रखा है, तो आपका मेरिट नंबर कितना आया है?
518।
518। चलिए, तो सबसे पहले कांग्रेट्स आपको कि आपका इस आपकी सीट कन्वर्ट हो गई। एंड
हाँ, थैंक यू सो मच।
तो इसी के बारे में जो एक बार आप मुझे अपना स्लॉट का डेट एंड टाइमिंग बता दीजिए जरा कि आपका स्लॉट का डेट क्या था।
करेक्ट, मेरा थर्ड फरवरी को था स्लॉट, आफ्टरनून वाला, 11:30 ऑनवर्ड्स।
ठीक है, तो, अ, जब डी डे, एक तो ये ऑफलाइन मोड था, ऑनलाइन मोड था,
ऑफलाइन, ऑफलाइन।
तो जब डी डे के दिन आप वहाँ,
उनके मुंबई कैंपस।
ओके, जब डी डे के दिन आप वहाँ पहुँचे तो आपके सामने क्या क्या प्रोसेस थे?
हाँ, सो सबसे पहले वहाँ पे नोटिस बोर्ड लगा था जिसमें अलग-अलग ग्रुप्स में अलग-अलग स्टूडेंट्स के नाम थे। उसके बाद तुरंत वो लोग अंदर लेके बेसिक इंस्ट्रक्शंस दिए।
उसके बाद ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं था, काफ़ी ऑर्गेनाइज प्रोसेस था। इमीडिएटली वहाँ से वो हमें आगे के रूम में लेके गए जहाँ पे थोड़ा सा वेट करना पड़ा। एक प्रोफेसर आए, उन्होंने पूरा प्रोसेस समझाया। तो एक रिटन एनालिटिकल टेस्ट था, द वैट, फिर वॉटसन ग्लेजर करके उनका एक क्रिटिकल रीजनिंग का टेस्ट है वो था, और लास्ट में पीआई होने वाला था। तो ये तीनों चीज़ें उन्होंने समझाई और उन्होंने वेटेज बताया, जो एनमैट का sixty percent weightage, ten percent for WAT, ten percent Watson, ten percent PI, five percent past academics and five percent work experience.
कितने बजे ये वैट का प्रोसेस स्टार्ट हुआ था आपका?
हाँ, तो अराउंड एक घंटा बीत गया ये सब में। सो अराउंड ट्वेल्व थर्टी वन के बीच में पहले हमको वैट वाले रूम में लेके गए। तो वैट एंड वॉटसन दोनों वन आफ्टर द अदर ही हुआ, सेम ही रूम में। ग्रुप वाइज सबको कैटेगराइज किया गया था। तो ट्वेंटी ग्रुप्स थे, बिकॉज एनएम में ऑफकोर्स बहुत सारे स्टूडेंट्स को कॉल्स आती है। तो ट्वेंटी ग्रुप्स थे of around twelve students each, वो आफ्टरनून स्लॉट में, मॉर्निंग स्लॉट अलग। तो एक साथ बहुत सारे थे, पर उनका ऑर्गेनाइजेशन लाइक आई बहुत अच्छा था। बहुत सारे लैब्स थे, साइमल्टेनियसली सबका चल रहा था। ऐसा नहीं कि पहले पाँच छह ग्रुप हो गए और ट्वेंटी का बहुत बाद में नंबर आया, सबका साथ में ही चल रहा था।
हम्म।
सो वो रूम में लेके गए, वहाँ पे uh, पहले वैट टेस्ट हुआ। तो वैट में मेरा टॉपिक वाज अराउंड लॉज के, the laws which are in place in the country, उसको इफेक्टिव करने के लिए क्या factors are necessary. So laws तो बहुत है, पर how to you know what are the factors necessary to ensure कि those laws get implemented. That was the topic that was there for my WAT. And उसमें उन्होंने थोड़े अननेसेसरी लाइक बहुत लंबा पैसेज दिया था, ये जो मैंने एक लाइन में समझाया वो पैसेज अननेसेसरीली लंबा था। I feel it was done to you know confuse students and थोड़ा तुम्हारा और टाइम वेस्ट हो उसमें पढ़ने में, बट उसमें ज़्यादा कोई डिटेल्स, कोई खास डिटेल्स इंपॉर्टेंट नहीं थी। मेनली ये एक लाइन का ही टॉपिक था जो एंड में लिखा था। एंड हमारे पास ट्वेंटी मिनट्स के आसपास थे to finish the entire thing. Now मैं, मेरा राइटिंग बैकग्राउंड है तो मेरे लिए काफ़ी इजी था ये। मैंने ज़्यादा वैट के लिए ऑनेस्टली प्रेपरेशन भी नहीं किया था, बिकॉज आई न्यू कि इसमें करंट अफेयर्स पे तो ज़्यादा कुछ आता है नहीं in NM, they give you general topics. So मैंने फटाफट uh, पहले पाँच मिनट में uh, पूरा अपना मेंटल एक स्ट्रक्चर बना लिया कि ओके ये ये पॉइंट्स करने हैं। टॉपिक एक बार खाली फिर से चेक किया कि इनकेस मैंने कुछ गलत नहीं समझाना, वो फिर से वो सब कर लिया। एंड फिर पंद्रह मिनट लगाए लिखने में।
तो इसमें कोई वर्ड लिमिट थी आपके पास?
एंड um, इस हाँ, सो टू फिफ्टी से लेके three fifty words they said रफली। एंड ये भी वो सर ने पहले समझाया कि उसमें since it is a Google form जिसमें ये पूरा लिखा जाता है, तो उसमें कोई वर्ड ट्रैकर नहीं है। तो सर ने बोला कि एक लाइन में रफली दस वर्ड्स होते फिट होते, तो उसके हिसाब से आप लिखना, ट्वेंटी से थर्टी लाइंस के आसपास का ही लिखना है, उससे ज्यादा लंबा मत करना। और उसमें ऑफ कोर्स वो इंटरनेट एक्सेस वाज देयर, तो you know they had even warned के प्लेजरिज्म वगैरह, वो इमीडिएटली प्लेजरिज्म चेक होगा। तो ऐसा नहीं कि कोई नहीं देख रहा तो आपने बाजू में गूगल सर्च करके उधर से पॉइंट्स निकाली, ये उन्होंने बहुत क्लियरली मेंशन किया था पहले।
सो या तो ये मतलब मेरा ऑन टाइम खत्म हो गया, पर बाजू आजू बाजू वाले थोड़े ऐसे लग रहे थे, सब पैनिक में थे, because fifteen minutes is less time to write something properly, but I think सबका डिसेंट तो गया ही रहेगा, इतना डिफिकल्ट नहीं था।
ठीक है। ठीक है Aashvi, तो आपका वैट का जो प्रोसेस था ये खत्म हुआ, इसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस क्या था?
हाँ, इसके बाद इमीडिएट पाँच मिनट का उन्होंने ब्रेक दिया था, and right after that there was a Watson Glaser test. तो वो टेस्ट, लोगों को ये मिसकंसेप्शन है कि it is a psychometric test, but वैसा नहीं है। It is a purely critical reasoning test, जिसमें आपको statement assumption, statement conclusion, arguments, inference, ये सब क्वेश्चंस आएंगे, विच आर सिमिलर टू जो हमने एनमैट के लॉजिकल रीजनिंग सेक्शन में देखा था, very similar to that. So इसमें नया कुछ प्रेपरेशन करने की जरूरत नहीं थी। बिफोर दिस काफी मैंने ये यूट्यूब चैनल्स पे देखा था वॉटसन ग्लेसर का, syllabus is just pretty much the same, बस आपको वो रिवाइज करके जरूर जाना है ताकि टेस्ट में मैक्सिमम मार्क्स ला सके। इसमें there is no negative marking, but जितने एंड वो सर ने भी पहले बोला कि try and answer all the questions, skip मत करो क्योंकि कोई पेनल्टी नहीं है इसकी। तो forty questions in thirty minutes, fairly doable, very short questions, इतना कुछ लंबा नहीं था। मैं मेरे को तो इतना भी टाइम मिला कि मैं वापस जाके आंसर्स भी अपने चेक कर सकती थी। And before every section started उन्होंने uh, तीन चार ऐसे डमी क्वेश्चंस भी दिए थे सैंपल के लिए, ताकि किसी स्टूडेंट को कोई कंफ्यूजन ना हो, तो वो एक अच्छा चीज था इसमें। And it was quite easy to do overall, कोई इशू नहीं था उसमें। Of course answers, the questions are tricky in certain places, but they are manageable. तो मतलब आपको ऑब्वियसली एट द एंड पता तो नहीं चलेगा कि आपको उसमें स्पेसिफिकली कितना स्कोर uh, आया, बट आई वुड से हर एक, बिकॉज आपने ऑलरेडी एनमैट क्लियर कर लिया, मीन्स आपका क्रिटिकल रीजनिंग अच्छा ही है, तो I don't think any student would have struggled much with that. At least half से थोड़े ज्यादा आंसर सबके सही आए होंगे, I am sure.
ओके, तो ये जब आपका वाटसन टेस्ट भी जब खत्म हुआ, कितने बजे के आसपास आप इन दोनों टेस्ट से फ्री हो गए थे, वैट और वाटसन से?
Around one hour after this, तो दो बजे के आसपास सब हो गया।
दो बजे के आसपास। तो उसके बाद फिर आपके लिए नेक्स्ट क्या प्रोसेस था?
हाँ। हाँ, इसके बाद उन्होंने एक छोटा सा टी एंड स्नैक्स ब्रेक रखा था सब स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि सब लोग तीन चार घंटे से सब उधर ही थे। तो अ, ये सब हो गया। उसके बाद उन्होंने वन बाय वन ग्रुप, तो मैं ग्रुप थ्री में थी, तो ग्रुप्स पहले वन टू एंड थ्री को बाहर बुला के उन्होंने पहले उनके सारे स्टूडेंट्स को स्नैक्स वगैरह सर्व किए और सबको बोला कि रेडी रहो, कभी भी interview का स्टार्ट हो सकता है प्रोसेस। ऑल्दो ये सब करने के बाद भी आराम से फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स निकल गए, उसके बाद ही इंटरव्यूज स्टार्ट हुए। तो अ, वो पैनलिस्ट भी शायद लंच करने गए थे उसी टाइम पे, तो उस रीजन से शायद थोड़ा पंद्रह बीस मिनट का डिले हुआ, but that is it. Otherwise काफी क्विक ही था, जितना फास्ट पॉसिबल हो सकता है। एंड उसके बाद वन आफ्टर द अदर दो दो के सेट में उन्होंने वेटिंग कराना स्टार्ट किया, तो पहले वन एंड टू, फिर थ्री एंड फोर, वैसे करके। तो मेरा नंबर थ्री था, तो अ, बस मैं वेट कर रही थी पहले दो जन से कि खत्म होने का, देन उसके बाद मेरा टर्न था।
कितना टाइम लगा मतलब आपका नंबर आने में?
अम, दस मिनट एग्जैक्टली नहीं सॉरी दस मिनट नहीं बीस मिनट। हर स्टूडेंट का अराउंड टेन मिनट्स का interview था तो हाँ अराउंड ट्वेंटी मिनट्स।
ठीक है, तो जब आपका नंबर आया, आपने ज्वाइन किया, वहाँ गए आप, तो आपके सामने कितने पैनलिस्ट थे एंड आपके लिए क्या क्या क्वेश्चंस थे?
हाँ। हाँ करेक्ट दो पैनलिस्ट थे वन मेल वन फीमेल वो सर थोड़े यंग लग रहे थे और मैम रिलेटिवली थोड़ी ओल्डर थी। मेनली uh, मेरा पूरा interview वो सर ने डोमिनेट किया। uh, मुझे उनकी बातों से लगा कि शायद वो मार्केटिंग फैकल्टी ही है क्योंकि मुझे बहुत specific advertising and marketing related questions पूछ रहे थे। दे स्टार्टेड विथ फर्स्ट तो टेल मी अबाउट योरसेल्फ एक पूरा बैकग्राउंड दिया मैंने उनको। Uh, ये आंसर आई वुड सजेस्ट हर एस्पिरेंट प्रॉपरली प्रिपेयर करके जाए। ये इवन इफ ये रटा हुआ है तो भी ये अच्छा ही है उनको भी मालूम है कि रट के आए हो पर ये एक आंसर एकदम प्रॉपर देना बहुत जरूरी है। Um, उसके अलावा देन दे आस्क्ड मी कि uh, अच्छा तुम सिंस मेरा दो साल का experience है ऑलरेडी एडवर्टाइजिंग में उन्होंने बोला कि आप ऑलरेडी ये फील्ड में हो आप जॉब स्विच कर करके इसमें बहुत कुछ सीख सकते हो आपको एमबीए करने की क्या जरूरत है। Uh, तो फिर मैंने उनको दे दिया मेरा वाई एमबीए का भी आंसर कि बहुत uh, हाँ वही सब। एंड uh, उसके बाद देन दे आस्क्ड फिर वो सीधा टेक्निकल क्वेश्चंस पे घुस गए। तो उन्होंने ये पूछा कि पांच कोई भी एडवर्टाइजिंग लॉज हमें बताइए क्योंकि आप एडवर्टाइजिंग से हैं। तो ये आंसर ऑनेस्टली मुझे पता नहीं था बट थोड़ा बहुत मेरे काम के थ्रू जब मैंने सीखा है तो मैं आंसर देने लगी। मैंने तीन पॉइंट्स बोले वो समझ गए मेरे को उनको लगा मुझे पूरा आता है तो उन्होंने मुझे तभी कट ऑफ करके नेक्स्ट क्वेश्चन पे वो चले गए फॉर्चुनेटली फॉर मी।
पर क्या आता था पूरा वैसे?
नहीं मैं तीन के बाद अटकने लगी बट उनको they were satisfied with three only fortunately. उसके बाद उन्होंने ये पूछा कि जो advertising standards council of India है एएससीआई जो बॉडी है इज इट सेल्फ गवर्न्ड और is it under the government? और uh, मुझे इसका आंसर नहीं पता था तो मैंने उनको इमीडिएटली बोला कि sir I am not aware of it and then he said कि take a guess. So then I said okay if I have to guess I will guess the that it's under the government. फिर उन्होंने स्माइल करके बोला no it is self governed. I said sure sir I read up on it I just assume because it has to do with laws it's under the government. They were okay with me not knowing that it was fine. उसके बाद उन्होंने ये पूछा कि अ, अच्छा अगर हाँ, और आप ये बताओ कि आपको क्लाइंट्स के साथ डील करने में कौन से challenges on a daily basis लगते हैं तो वो मैंने उनको काफी अच्छे से बताया और एक पर्सनल एग्जाम्पल भी डाल दिया उसमें तो they seem happy with that. उसके बाद दे आस्क्ड कि आप अ, हाँ अगर हम एक ब्रांड में एक हर्बल टी का ब्रांड लॉन्च करना है तो उसके लिए सबसे सस्ता और इफेक्टिव डिजिटल मार्केटिंग स्ट्रेटेजी कौन सा होगा। तो इसका भी मैं प्रिपेयर करके गई थी बिकॉज आई एक्सपेक्टेड कि ऐसे marketing strategy on the spot बनाने का पूछ सकते हैं। So this also went quite well वो उनके फेस पे दिख रहा था they were happy with the answer. ये हो गया। उसके बाद वो मैम ने बोलना स्टार्ट किया तो अ, इस टाइम पे बहुत एक बड़ा इशू हो गया मेरे interview में। मैं पूरा अपना इंट्रोडक्शन दे चुकी थी सब वो शायद मैम ने ढंग से सुना नहीं एंड उन्होंने कॉपी राइटिंग को लॉ वाला जो कॉपीराइट होता है ये दो चीजों में कंफ्यूजन उनको हो गया। तो उन्होंने मेरे को ये पूछा कि अच्छा कॉपीराइट लॉज जो है वो क्या प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए इनफ है? And for one second I was totally taken aback कि ये क्या पूछ रही है, क्योंकि इसका मेरे प्रोफाइल से कोई रिलेशन ही नहीं है। तो मैंने उनको एक बार रिपीट करने के लिए बोला कि ma'am do you mean copyright laws और copywriting? And she was just looking at me wondering कि मुझे समझ क्यों नहीं आ रहा है, and she just repeated herself. And बहुत ऐसा ऑकवर्ड टेंशन हो गया है रूम में, क्योंकि वो सर भी और मैम को देख रहे थे, क्योंकि उनको भी रियलाइज हुआ कि वो गलत समझी है पूरा। But I still answered the question, मैंने फिर भी मेरे अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से उनको बोला। फिर उन्होंने I think they accepted my answer, क्योंकि उसके बाद उन्होंने एक और सवाल पूछा कि अगर, अ, अगर कोई एडवर्टाइजिंग को, कोई पर्टिकुलर एड को एक दूसरा ब्रांड कॉपी करता है तो फिर, अ, वो ब्रांड, अ, वो तो वो साइबर लॉ के अंडर आता है या एडवर्टाइजिंग के लॉ के अगेंस्ट जाता है। तो मैंने उनको बोला नहीं, वो एडवर्टाइजिंग लॉ के अगेंस्ट आता है, क्योंकि cyber law is about hacking and all of that. So they seemed content with the answer. उसके बाद the server was like okay that's it, you can leave. So majorly वैसा ही था। इसके बाद मुझे काफी टेंशन हुई कि लास्ट में जो हिकअप आया उसकी वजह से ऐसा गड़बड़ ना हो, पर, uh, हो गया सिलेक्शन। सो <laughs> फॉर्चुनेटली, uh, उनको समझ आ गया कि शायद उनकी तरफ से ही क्वेश्चन गलत था।
अच्छा, इसमें पूरे interview में आपसे कोई करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस नहीं पूछे?
नहीं, और मेरे आगे पीछे भी जो जन थे मैंने उनसे भी पूछा राइट आफ्टर द interview, किसी को करंट अफेयर्स को उन्होंने नहीं पूछा। It was only revolving around एक एसओपी जो सबमिट करना था हमें, it was only around the SOP, that's it.
ठीक है, तो ये जो पूरा प्रोसेस था आपका interview का कितनी देर चला था?
हाँ, तो मेरा interview आया अराउंड थ्री ओ क्लॉक और थ्री टेन तक तो हो गया था, तो थ्री फिफ्टीन तक तो मैं कॉलेज के बाहर निकल चुकी थी। सो टोटल फोर आवर्स के अराउंड था पूरा, काफ़ी seamless, well organised and result भी आई वुड से अच्छा ही है, इतना जल्दी आ गया बिकॉज uh, बहुत एंग्जाइटी होती है obviously in waiting for months. तो और for me NMIMS at that point it was my best call also, तो मैं बहुत ईगरली वेट कर रही थी कि इसका रिजल्ट आए तो मैं अपना कंफर्मेशन कर लूँ। तो I was very happy. Result भी इसका एक दिन जल्दी आ गया, सिक्सटीन को आने वाला था, फिफ्टीन को आ गया रिजल्ट।
फिफ्टींथ को आ गया, राइट राइट। तो आपने अभी अपनी सीट कंफर्म कर ली है?
हाँ। uh, हाँ, मेरे सीट कंफर्म कर लिया।
चलिए, अगेन कॉन्ग्रेट्स आपको, आपकी सीट, आपका बेस्ट कॉल था ये, आपने से बताया जैसे कि, और आपका बेस्ट कॉल ही आपका कन्वर्ट हो गया।
Thank you. हाँ, और मैं दो साल से NMIMS जाने के लिए ही बहुत ज्यादा ट्राई करी थी। This was my second NMAT attempt, so बस मेरे लिए तो ये ड्रीम कम ट्रू ही था।
काफी अच्छा लगा जान के आपसे आपका interview experience. बाकी आई होप ये वीडियो और लोगों के भी काम आए। एंड गाइज, आप भी अपना interview experience हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, आप मुझे डीएम कर सकते हैं इंस्टा LinkedIn पे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक शेयर।